Hey guys, welcome back to my channel. So guys, आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ आप अपने स्किन को glass skin कैसे बना सकते हो, वो भी घर पे सिर्फ नेचुरल चीज़ों का यूज़ करके। ये आपके चेहरे पे कैसे भी दाग धब्बे है, पिगमेंटेशन है, हाइपर पिगमेंटेशन है, या फिर चेहरा आपका बहुत ज़्यादा काला पड़ गया है, रूखा सूखा ड्राई हो गया है, चेहरे पे रिंकल्स फाइन लाइन्स आ गए, इन सभी को दूर करके आपकी स्किन को glass skin में बदल देता है। स्किन पे इतना ग्लो, इतना चमक आएगा ना कि आप पार्लर जाना छोड़ दोगे। मोस्ट इफेक्टिव आज मैं आपके साथ ऐसा facial शेयर करने वाली हूँ जो कि आपकी स्किन की परत दर परत को क्लीन करता है, जिससे हमारी स्किन ग्लो करती है, जिससे हमारे चेहरे पे जो पुराना डेड स्किन की लेयर पड़ गई है उसे हटाकर स्किन को अंदर से ग्लो करने का काम करता है। और ये facial आप हफ्ते में बस एक बार अगर आप कर लेते हो ना, हफ्ते दिन के अंदर ही आपको फ़र्क दिखना स्टार्ट हो जाता है। जो आपके चेहरे पे प्रॉब्लम्स है ना वो धीरे धीरे ख़त्म होने लगती है और बहुत ही इफेक्टिव ये facial है और समर के लिए बेस्ट ये facial है। अक्सर जो धूल मिट्टी धूप की वजह से हमारा चेहरा झुलस जाता है, काला पड़ जाता है, उस कालेपन को दूर करके आपकी स्किन को ब्राइटन अप करने का काम करता है। और इस facial में आपको एक रुपया भी खर्च करने की ज़रूरत नहीं है, सारी चीज़ आपके किचन में ही अवेलेबल होंगी। तो चलिए हम जानते हैं इस facial को कैसे करना है, स्टार्ट करते हैं आज का ये वीडियो। सो लेट्स स्टार्ट. तो चलिए हम बढ़ते हैं facial की तरफ। तो facial का जो सबसे पहला स्टेप होता है वो होता है फेस क्लींजर। और फेस क्लींजर के लिए सबसे बेस्ट होता है कच्चा दूध। थोड़ा सा कच्चा दूध इसे आपको कॉटन में आप लगा सकते हो या फिर हाथों की हेल्प से आपको अपने चेहरे पे लगाना है, बिकॉज इस कच्चे दूध में पाया जाने वाला अल्फा हाइड्रोक्सी एसिड नाम का एक लैक्टिक एसिड मौजूद होता है, जो कि ज़्यादातर स्किन केयर प्रोडक्ट्स में भी इसका इस्तेमाल किया जाता है, बिकॉज इसमें पाया जाने वाला लैक्टिक एसिड एक एंटी एजिंग फेस क्लींजर की तरह काम करता है और ये डेड स्किन सेल की लेयर को हटाता है, नए सेल्स का निर्माण करता है, जिससे स्किन पे ग्लो आता है, स्किन हमारी निखर जाती है। दो से तीन मिनट तक मसाज देने के बाद जब आप अपना चेहरा साफ करोगे तो आपको दिखेगा कि बहुत ज़्यादा मैल और गंदगी आपके चेहरे से निकला है। तो ये था हमारा facial का पहला स्टेप जो कि बहुत ही ज़रूरी स्टेप होता है। अब हम बढ़ते हैं अगले स्टेप में, जहाँ पे आपको बनाना है स्क्रबिंग। तो इसके लिए आपको लेना है एक पका हुआ केला, उसे अच्छी तरीके से मैश कर लीजिए। अब देखिए केला में पाया जाता है पोटेशियम, जो कि आपकी रूखी और ड्राई स्किन को नमी देने का काम करता है। और इसमें पाया जाता है जिंक और लैक्टिन, जो कि एक्ने और पिंपल से लड़ने में बहुत हेल्प करता है। और इसमें पाया जाता है एमिनो एसिड, एंटी एजिंग के गुण भी इसमें रहते हैं, जो कि आपके चेहरे से रिंकल्स फाइन लाइन्स को कम करता है। अब इसमें आपको डालना है एक चम्मच चावल का आटा, जो कि बहुत ही अच्छा स्क्रबिंग का काम करता है, जो कि आपके चेहरे से डेड स्किन सेल की लेयर हटाता है। इसमें पाया जाता है एमिनो एसिड और विटामिन होते हैं, जो कि स्किन वाइटनिंग और ब्राइटनिंग का भी काम करते हैं। अब हम इसमें डालेंगे एक चम्मच हनी, जो कि स्किन को नमी देता है, एक बहुत ही अच्छा मॉइस्चराइजर का काम करता है और अच्छी तरीके से चेहरे की सफाई करता है। ये स्किन के कई लेयर तक जाके स्किन की सफाई करता है, जिससे स्किन हमारी क्लीन हो जाती है। अब अच्छी तरीके से इन सभी को मिक्स करना है। अब ये बन गया आपका महंगा स्क्रबिंग, मतलब कि महंगे महंगे प्रोडक्ट भी इस स्क्रबिंग का टक्कर नहीं दे सकते हैं, बिकॉज ये स्किन को बिल्कुल भी ड्राई नहीं करता है। अक्सर देखा जाता है कि जब हम स्क्रबिंग करते हैं तो स्किन हमारी ड्राई पड़ जाती है, बट ये स्क्रबर आपकी स्किन को इतना ज़्यादा ग्लो करेगी ना, इतना ज़्यादा आपकी स्किन पे निखार लाएगी इसे अपने चेहरे पे लगाना है, लगभग तीन से चार मिनट तक स्क्रबिंग करनी है, मसाज करना है, गोल गोल अपने हाथों को घुमाना है, जिससे आपके चेहरे पे जो डेड स्किन होती है, जो पुरानी स्किन होती है, वो आपके चेहरे से निकलती है, जिससे नई स्किन बाहर आती है, स्किन पे ग्लो आता है और ये ब्लड सर्कुलेशन को भी अच्छा कर देता है, जिससे स्किन पे जो दाग धब्बे हैं वो हल्के होने स्टार्ट हो जाते हैं। तो आपको वहाँ पे ज़्यादा फोकस करना है जहाँ पे आपको मैल गंदगी ज़्यादा दिख रहा है, कालापन ज़्यादा दिख रहा है या फिर वाइट हेड है, ब्लैक हेड है, इस प्रॉब्लम को भी ये सॉल्व आउट करने का काम करता है। तो जैसे जैसे मैं इसे मसाज दे रही हूँ ना, वैसे वैसे आपको दिख रहा होगा कि चेहरे पे एक बहुत ही सुंदर सा ग्लो आ रहा है, चेहरा निखर रहा है। अब चार से पाँच मिनट तक स्क्रबिंग करने के बाद आपको अपने चेहरे को साफ़ करना है और साफ़ करने के बाद देख सकते हो क्या कमाल का ग्लो चेहरे पे आया है। तो चलिए अब हम बढ़ते हैं अगले स्टेप में। अब अगले स्टेप में हम यहाँ पे बनाने वाले हैं मसाजिंग जेल। तो इसके लिए आप बीटरूट का पाउडर ले सकते हो या फिर आप बीटरूट का जूस ले सकते हो। जूस ले रहे हैं तो एक चम्मच लीजिएगा या फिर आप पाउडर ले रहे हैं तो भी एक चम्मच पाउडर लीजिएगा। आप सभी को पता है चुकंदर हमारे सेहत के लिए कितना ज़्यादा फ़ायदेमंद है, बिकॉज़ इसमें पाया जाता है फाइबर, पोटेशियम, आयरन, फ्लोराइड जैसे बहुत सारे पोषक तत्व हमारे हेल्थ के लिए अच्छा है और साथ में हमारे स्किन के लिए भी बहुत अच्छा काम करता है। चेहरे से दाग धब्बे, पिगमेंटेशन को कम करने में ये बहुत हेल्प करता है। उसके बाद आपको लेना है एलोवेरा जेल। आप चाहो तो फ्रेश ले सकते हो या फिर मार्केट वाला ले सकते हो। एलोवेरा जेल एक ऐसा प्रोडक्ट है ना जो कि कैसी भी प्रॉब्लम्स आपके चेहरे पे उसे दूर करने का काम करता है। चाहे आपके चेहरे पे पिंपल्स आ गए, एक्ने की प्रॉब्लम है, चेहरे पे बहुत ज़्यादा दाग धब्बे हैं, पिगमेंटेशन है, हाइपर पिगमेंटेशन, रिंकल्स, फाइनेंस को कम करता है, स्किन पे ग्लो अप करने का काम करता है। अगर सनबर्न की प्रॉब्लम भी हो गई ना तो स्किन को यह ठंडक देने में बहुत हेल्प करता है। तो लगभग दो चम्मच मैंने इसमें एलोवेरा जेल डाला है। उसके बाद हम इसमें डालेंगे एक चम्मच ग्लिसरीन, जो कि स्किन की ड्राइनेस को दूर करता है, चेहरे पे ग्लो लाता है, स्किन की रंगत को निखारता है। स्किन अगर आपकी बहुत ज़्यादा ऑयली रहती है तो यहाँ पे आप ग्लिसरीन को स्किप कर सकते हो और एक चम्मच गुलाब जल इसमें ऐड कर सकते हो। अच्छी तरीके से इसे मिक्स कीजिए। अब इसे आपको अपने चेहरे पे लगाना है, लगभग दस मिनट तक मसाज देना है। ये मसाजिंग प्रोसेस ना आपकी स्किन को लगभग तीन से चार साल तक यंगर बना देगी। मतलब कि जितने भी रिंकल्स, फाइन लाइन्स है ना, उसे कम करने का काम करता है। चेहरे पे जो दाग धब्बे हैं उसे भी वो हल्का कर देता है। बिल्कुल आपकी स्किन को ना पॉलिश करके glass skin में ये कन्वर्ट करने का काम करता है। तो इस तरीके से मैं मसाज दे रही हूँ। अगर आपको पता नहीं है कि कैसे मसाज दिया जाता है तो आप अपने हाथों को बस सर्कुलेशन मोशन में घुमाकर भी एक अच्छा सा मसाज ले सकते हो। तो लगभग पाँच से छः स्टेप मैंने शेयर किया है इसमें। तो इस तरीके से आप जितनी भी स्टेप मैंने शेयर किया ना, पाँच पाँच बार आप इस स्टेप को कर सकते हो। अगर आपको फिर भी हाथों की हेल्प से अगर आप नहीं कर पाते हो तो आप चम्मच की हेल्प से भी इस तरीके से मसाज दे सकते हो। मसाज देने से ब्लड सर्कुलेशन हमारा काफ़ी अच्छा हो जाता है, जिससे चेहरे पे एक बहुत ही अच्छा ग्लो आता है, चेहरा बिल्कुल ग्लास की तरह चमकने लगता है। अब लगभग 10 मिनट तक मैंने मसाज दिया है। अगर आप 10 मिनट तक नहीं दे सकते हो तो लगभग 5 से 6 मिनट तक ज़रूर आपको मसाज देना है।
उसके बाद जब आप अपने चेहरे को साफ़ करोगे ना, ऐसा ग्लो आपके चेहरे पे आएगा ना, ऐसी चमक आपके चेहरे पे आएगा, आप देख के हैरान रह जाओगे। महंगा महंगा प्रोडक्ट भी आपके चेहरे पे ऐसा ग्लो नहीं ला सकता है। अब देखिए क्लीन करने के बाद कितना ज़्यादा चेहरा ग्लो कर रहा है, मतलब कि जैसे जैसे हम स्टेप में आगे बढ़ते जा रहे हैं वैसे वैसे हमारी स्किन क्लीन होती जा रही है। वैसे अब हम बढ़ेंगे अगले स्टेप में, जहाँ पे मैं रेडी करवाने वाली हूँ एक ऐसा फेस पैक जो कि मैजिक की तरह काम करता है। अगर आपके चेहरे पे कैसे भी दाग धब्बे हैं, पिगमेंटेशन है, हाइपर पिगमेंटेशन है, या फिर धूप की वजह से स्किन आपकी झुलस गई है, काली पड़ गई है, इन सभी को दूर करके ना आपकी स्किन की कालेपन को दूर करके लगभग दो से तीन सेट तक आपकी स्किन को लाइटर कर देती है। और ये बिल्कुल मतलब कि इंस्टेंट रिजल्ट देता है। जैसे ही अपने चेहरे पे लगाते हो और इसे साफ़ करते हो, आप बिलीव नहीं कर पाओगे, दो से तीन सेट तक आपकी स्किन को वाइटनिंग करने का काम करता है। महंगे महंगे प्रोडक्ट भी ये काम नहीं करेगा। तो चलिए इसे बनाने के लिए सबसे पहले आपको चाहिए आलू, जिसमें ब्लीचिंग एजेंट पाया जाता है, जो कि स्किन को ब्लीच करने में बहुत हेल्प करता है। चेहरे से कैसे भी दाग धब्बे उसे दूर करने में ये बहुत हेल्प करता है और ये बहुत ही ठंडक आपकी स्किन को देता है। स्किन अगर आपकी झुलस गई है, धूप की वजह से काली पड़ गई है, तो ये स्किन की झुलसी हुई जो स्किन है उसे तुरंत ट्रीट करने का काम करता है, जिससे स्किन हमारी काली नहीं पड़ती है। तो आलू को हम अच्छी तरीके से घिस लेंगे। घिसने के बाद आपको चाहिए एक पका हुआ टमाटर। टमाटर को हम दो हिस्सों में कट कर लेंगे, बस आधे टमाटर का ही काम है। आधा टमाटर लेके आपको इसे घिस लेना है। टमाटर में ही पाया जाता है विटामिन सी, जो कि स्किन की रंगत को निखारने का काम करता है। अगर आपका चेहरा बहुत ज़्यादा काला पड़ गया है, सिर्फ सुबह उठ के अगर आप ये टमाटर का जूस अपने चेहरे पे लगाते हो ना रोजाना, आपको तीन से चार दिन में फ़र्क दिखने स्टार्ट हो जाएंगे। जो आपके चेहरे से दाग धब्बे ना वो हल्के होंगे, स्किन ब्राइटन अप करेगी, ग्लो करेगी। अब इन सबको अच्छी तरीके से आपको छन्नी की हेल्प से छान के इसका जूस निकाल लेना है। उसके बाद इसमें डालना है एक चम्मच मुल्तानी मिट्टी, जो कि स्किन से ऑयल डर्ट को खींचने का काम करती है। उसके बाद हम इसमें डालेंगे एक चम्मच ऑरेंज पील पाउडर, यानी कि ऑरेंज के छिलके का पाउडर, बिकॉज इसमें इतना ज़्यादा विटामिन सी पाया जाता है ना, जो कि स्किन की रंगत को निखारने का काम करता है, चेहरे से दाग धब्बे को हल्का करता है। अब इन सभी को अच्छी तरीके से आप मिक्स करके एक बहुत ही बढ़िया सा फेस पैक बना लीजिए। ये फेस पैक मतलब कि लगाने के बाद ना आप मुझे याद रखोगे क्या रिजल्ट ये आपके चेहरे पे देगा। कैसी भी टैनिंग है ना उसे इंस्टेंट दूर करने के काम करता है। अब इसे आपको अपने चेहरे पे लगा लेना है। ये फेस पैक आपकी स्किन को ठंडक देने का काम करता है और समर के लिए बेस्ट फेस पैक है। अब इसे लगा के आपको ऐसे ही रहने देना है। जब ये ड्राई हो जाए तो इसके अच्छे रिजल्ट आपको चाहिए ना, तो ड्राई होने के बाद इसे आप डायरेक्ट मत निकालिए, थोड़ा सा पानी के छींटे मारिए, फिर अपने हाथों को गीला करके लगभग एक मिनट तक मसाज दीजिए। और मसाज देने के बाद जब आप साफ़ करोगे ना, आपको दिखेगा जो आपका स्किन टोन है ना, दो से तीन टोन तक ये साफ़ हो गया है। उसके बाद आपको ठंडे पानी की हेल्प से अपने चेहरे को साफ़ कर लेना है। साफ़ करने के बाद आपको अनबिलीवेबल रिजल्ट मिलेगा। आपने देखा था facial करने से पहले मेरे स्किन टोन कैसा था, मेरे स्किन पे बिल्कुल भी ग्लो नहीं था, और अभी आप देख सकते हो ऐसा चमक, ऐसा ग्लो आपके चेहरे पे आया है सिर्फ एक टाइम के facial से। और हफ्ते में जब इसे आप रिपीट करना स्टार्ट करोगे ना, हर हफ्ते जब आप इसे करना स्टार्ट करोगे, दो हफ्ते के बाद ही आपको अमेजिंग रिजल्ट मिलेगा। इतना ज़्यादा आपका चेहरा साफ दिखेगा ना, जो चेहरे से दाग धब्बे ना वो भी आपको बिल्कुल ही ख़त्म होते नजर आएंगे। तो ये था मेरा आज का वीडियो। आई होप आपके लिए हेल्पफुल रहा हो। तो प्लीज़ कीजिएगा चैनल को सब्सक्राइब एंड वीडियो को like. Till then take care, bye bye.